हेलो दोस्तों स्वागत है आपके ये अमडी किसान यूट्यूग चनल में किसान दोस्तों आज हम आपको फिर एक मेला गुमाने का प्रियाज कर रहे हैं और मेले में आपको दिखाएंगे कौन सी नसल की पड़िया भायंस या निकटरी आई हैं क्या रेट होने वाला है और मे देशों से भी इस मेले में आते हैं इस मेले की मानिता भी ज्यादा प्रशिद्ध है दोस्तों आपको बदा दे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको लिक भी दे देंगे कहां पर ये मेला लगा है आप भी आ सकते हो और इस मेले में अपने हिसाब से ले सकते हो पाइसे आप देख सकते हो, यह दोखो अच्छी न्यसल की भैस है, हज क्लास एक नमबर की मुर्रा, एक नमबर की मुर्रा है, आप देख सकते हो, इसके सिंगो की बनावठे, यह पेज़ी क्या इसकी खुप शूर्थी और इसका जो पीछे का भाग है, जैसा कि किसान बही जा करेंगे दोस्तों कि यह आपकी भैस है इसकी क्या किमत रहेगी एक लाग दस जार रुपे यह कौन से बेत की है पहिला आए होगी आज आज यह इदर आजिए थोड़ा बता दीजिए इसके बारे में हमारे काफी दर्सक आपको देखना चाहेंगे और चाहेंगे कि अगर मेला आज आए आप खोल के इदर लाइए देखते हैं दोस्तों आप देख सकते हो इस बजार में यानि आप इस मेले में आप देख सकते हो जो भी कटरी है एक नंबर की वहां से आप फुल इंज्वा ले सकते हो देख लीजिए अब इसके बारे में पिजानकारी लेंगे कौन सी भी नसल है कि इनल दूद देती है और इसके नीचे ग्याया है अभी पहला हैben हमें लग रहा है थोड़ा नठकट है अचा अभी मतालब गाबिद्ल हूई है कि यह गाविन नहीं हुई है कितने दिन की है सिमस्य तो अब कैसे गाविन को नहीं हो रहे है अब गाविन होगी तयारी प्रेकर जल्दी नहीं कर न चाहिए और चार दाथ तो इसकी कीमत एक लाग दस हजार रुपे किनी कीमत लग गई है तो गाभिन अभी हुई नहीं तो लगभाग एक दो मेने में हो जाएगी ना गरम तो हो रही होगी किसान ले जागा कराएगा अच्छा मतलब यह आपका एक उद्देश है कि हम नहीं करवाएंगे किसान ही ले कुछ तो यह गैंड है दोस्तों आपको बता दें एक क्या पहला मुर्रा नसल मुर्रा और अगर आप पड़िया लेना चाहते लिए तो आप एक लाख की खरीषकतें देख लीजिए बहुत ही सुन्दर और बहुत ही इसकी हाइट ओफ हाइट सब को देख सकते हो एक नंबर की है आप अगर आना इस बजार को तो आप इस भैस को देख सकते हो काफी लोग आ गए नब्य हजार तक इसके कीमत भी लगा चुके हैं और बेचने विक्रेता का कहना ह देख सकते हो यह पढ़िया आपको नब्य हजार एक लाग तक की लेना है तो आप इस मंडी में इस मेले में आ सकते हो और आप खरी सकते हो अब हम दोस्तों आपको आगे दिखाने का प्रयास करेंगे कौन-कौन सी नशल की भैसे यहां आ चुकी है और आपको कौन-कौन सी देंगे तो आप देख सकते हो यह पढ़िया आज यहां पर उतरी के दोस्तों के पढ़ियों के आपको पहले वाली तुर इतनी फшее वाली तुबढ़िक गे हैंद हमाइद औरależ में एक गाड़ी की क्या स्थिती है संपुर जनकारी अगली वीडियो में हम देने का प्रयास करेंगे क्योंकि दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो दोस्तों लाइक करें और किसान दोस्तों में सेयर करें और अगली वीडियो में हम पड़ियों को जो आज ही माल उत्रा है इनकी जनकारी देंगे और इसे बात कराएंगे ठीक है धन्यवाद दोस्तों जद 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 वीडियो सेर करें और किसंद दोस्तों को परसारीत करें मेला में आएं और पड़ियाख खरीदें